दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। फ्लिपकार्ट ने एक नई सर्विस शुरू करी है Flipkart pay later EMI की, और यहां पर आपको सत्तर हज़ार तक की pay later की लिमिट मिल रही है। और ऐसे में यूजर्स जो है बहुत सारे Flipkart pay later activate करना चाहते हैं, तो बहुत का तो एक्टिवेट हो जाता है, लेकिन बहुतों का जो है रिजेक्ट होता है या फिर कोई ना कोई इशू आ जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको लाइव दिखाएंगे कि Flipkart pay later आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और अपने लिमिट को किस तरह से सत्तर हज़ार तक इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। इसे एक्टिवेट करने के लिए चलिए प्रोसेस बता देते हैं। सबसे पहले आपको आ जाना है होम पेज पर, ऊपर में लेफ्ट साइड में आपको टैप करना है थ्री डॉट पे, उस पर टैप करेंगे फिर आपको माई अकाउंट दिखाई देगी। माई अकाउंट पे टैप करेंगे तो फिर आपको नीचे में pay later दिखाई देगा। फिर आपको pay later पे टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर आपको अपना पैन नंबर डालकर कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही पैन नंबर डाल के कंटिन्यू करेंगे पैन वेरीफाई हो जाएगी। फिर आपको आपका आधार नंबर डाल के वेरीफाई पे टैप कर देना है। फिर जैसे ही आप वेरीफाई पे टैप करेंगे अपना आधार नंबर डालने के बाद, तो फिर आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। फिर आपके रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आ जाएगी। आधार रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आएगी, ना कि आपके फ्लिपकार्ट रजिस्टर्ड नंबर पर, ध्यान रहे दोस्तों। तो उसके बाद आपको अपना ओटीपी डालकर यहाँ पर वेरीफाई पे टैप करना है। थोड़ा देर वेट करेंगे तो आपका जो है वो वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन अगर वेरीफाई नहीं होता है, ट्राई अगेन वाली एरर आ जाती है, तो फिर आपको ट्राई अगेन पे टैप करना है। फिर आपको पेपरलेस ई kyc करना होगा। तो मेरे केस में आप देख सकते हैं ट्राई अगेन वाली एरर आ चुकी है। तो यहाँ पर ट्राई अगेन पे हमें टैप करना है। जैसे ही दोस्तों आप ट्राई अगेन पर टैप करेंगे, और ये सारे यूजर्स के साथ परेशानी होती है, इसलिए ट्राई अगेन पे टैप करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की इंटरफेस आएगी, जहां पर आपको पेपरलेस ई kyc करना होगा। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पे टैप करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, जहां पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है और कैप्चा डाल के कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप आधार नंबर और कैप्चा डाल के कंटिन्यू करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी UIDAI के तरफ से। अब UIDAI के तरफ से आएगी, इसका मतलब है कि आधार रजिस्टर्ड नंबर पर ही आएगी। तो आपको आधार रजिस्टर्ड नंबर पर ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को डाल देना है। फिर चार डिजिट का यहाँ पर कोई एक पिन जनरेट कर लेना है। फिर आपको वेरीफाई पे टैप कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप वेरीफाई पे टैप करेंगे, आपके सामने आपके आधार की पूरी डिटेल्स आ जाएगी। पैन नंबर, आधार नंबर, आपके डेट ऑफ बर्थ, नाम, उसके बाद एड्रेस, पूरा जो है डाटा ये UIDAI के वेबसाइट से कैप्चर कर लेता है। और उसके बाद आपको एग्री करना है और फिर कंटिन्यू कर देना है। जैसे ही आप एग्री एंड कंटिन्यू करेंगे आपका pay later एक्टिवेट हो जाएगा 5000 के लिमिट के साथ। अब लिमिट इंक्रीज कैसे करना है ये फ्लिपकार्ट के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मेरे केस में क्या हुआ कि मेरा जो है एग्री एंड कंटिन्यू जैसे ही किया, यहाँ पर कुछ एरर आ गई, मतलब तरह तरह के एरर आ रहे हैं बहुत सारे यूजर्स को।
कुछ यूजर्स को वी आर सॉरी करके आ रहा है, तो कुछ यूजर्स को ट्राई अगेन करके आ रहा है, तो मतलब शॉपिंग कंटिन्यू शॉपिंग करके आ रहा है। तो इस तरह से जो है फ्लिपकार्ट से हमने इसके रिगार्डिंग बात करी कि आखिर एरर क्या है। तो फ्लिपकार्ट ने कहा कि यह जो है कुछ चुनिंदा यूजर्स को ही दिए जाते हैं, सिलेक्टेड कस्टमर को, और वो एलिजिबल है कि नहीं वो डिसाइड करती है उसकी फाइनेंशियल पार्टनर। और जहां तक फाइनेंशियल पार्टनर की बात है तो Flipkart pay later की financial partner IDFC first bank है। तो यहाँ पर जो है इस तरह से जो है ये pay later वर्क करता है। तो अगर आपका पहले से सिविल स्कोर जनरेट है तो बहुत चांसेस हैं कि आपको pay later hand to hand activate हो जाएगा, लेकिन अगर सिविल स्कोर जनरेट नहीं है तो इस तरह की एरर देखने को मिलेगी और आपका pay later एक्टिवेट नहीं होगा। लेकिन अगर आपका सिविल स्कोर पहले से जनरेट है तो इसकी गारंटी भी नहीं है कि pay later आपको मिल ही जाएगी, क्योंकि इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि सिलेक्टेड कस्टमर्स को दिए जा रहे हैं। ऐसा नहीं कहा है कि उन कस्टमर्स को दिए जा रहे हैं जिनका जो है सिविल स्कोर पहले से जनरेट है, क्योंकि कभी ना कभी पहली बार तो सिविल स्कोर जनरेट होती है और यही कारण है कि ऐसा जो है एरर आ रहा है। तो हो सकता है फ्लिपकार्ट से ही आपका जो है सिविल स्कोर जनरेट हो, लेकिन उनका जो फाइनेंशियल पार्टनर है वो अप्रूव नहीं कर रहा है। सिलेक्टेड कस्टमर्स को दिए जा रहे हैं, किसी यूजर्स को ऐसा नहीं है कि पाँच हज़ार की लिमिट मिल रही है, किसी को सात हज़ार, किसी को चौदह हज़ार, किसी को पंद्रह हज़ार, किसी को तीस हज़ार, किसी को पचास, किसी को सत्तर। तो इस तरह से Flipkart pay later जो है हम एक्टिवेट कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। pay later आपका एक्टिवेट हुआ या फिर क्या एरर आ रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। हम जो है कोशिश करेंगे फ्लिपकार्ट से पूछने की, ज़्यादा कस्टमर्स के साथ अगर ये परेशानी होगी तो वो ज़रूर इसे फिक्स करने की कोशिश करेंगे। आज के वीडियो से इतना ही। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा नहीं। मिलेंगे किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.